अपने ब्रेकप के बाद एक लटकी होमटाउन में आकर लाइफगार्ड का चौप करती है वहाँ पर इस स्कूल के लटके से उसका अफेर हो गया था अब क्या ये अफेर उस लटकी के लाइफ को डिस्ट्राइ करेगा या एक न्यू डारेक्शन देखा ये हम आज के हमारे मुवी दे लाइफगार्ड ये 2013 की एक होलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दिजेगा अब बिना किसी तरीके एक्स्प्लिनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गारेक्टर ली को उसके बॉइफरेंड के साथ देख सकते हैं उसे चोड़ कर कुछ दिनों के लिए घर जा रहा था उसका बॉइफरेंड इंडिया ने तो इंडिया जा रहा था ली हमारी एक जनरलिस्ट है और ली का बावर ने उसका बॉस भी था एक जगा पर छोटे से टाइगर की डेथ हो गई थी वही पर वो इन्वेस्टिकेशन करने के ले गई किसी आदमी ने एक छोटे से टाइगर को ऐस पेट घर में बंद करकर रखा था उस बेबी ने वहाँ से निकलने के बहुत कोशिश की पर वो निकल नी पाया फाइनल उसकी वही पर डेथ हो गए ये स्टोरी सुनने के बाद ली को बहुत ही बुरा लगता है ये सिनारियो उसके लाइब से पैरलल है उसे आज कल अपनी लाइब में स्टक लग रहा है वो निकलने के बहुत कोशिश कहती है पर निकल नी पाय रही जब उसका बाइफरेंड वापस आया तो एक दिन उसकी बात उसने सुनी उसे पता चला कि वो अल्रेडी इंडिया में एंगेज़्ट है यही रिजन था कि वो अपने कलीक से हमेशा उसके रिलेशन्शिप के बार में जूट कहता था ली के बारे में किसी को भी पता नहीं था ये सब सुनकर ली को बहुत बुरा लगा वो निकलना ही चाहती थी तो सब को छोड़कर अपने घर आ जाती है घर में उसकी मदर ने सब को स्टोरेज का सामार रखा था मदर ने कुछ न्यू क्लास से स्टार्ट किया ली इसका मजग उड़ाती है मदर कोई बात अच्छे नहीं लगती रात में डिनर करते हैं ली ने अपने पैरन्स को पता दिया एक कुछ दिनों के लिए मैं यही रहने वाली हूँ पैरन्स कहते हैं कि तुम 30 साल की हो तुम ऐसे कैसे घर पर रह सकती हो ली ने कहा कि मुझे सिर्फ कुछ टाइम चाहिए उसने जीस तरीके से अपने लाइफ को एक्सपेक्ट किया था उस तरीके से कुछ हुआ नहीं है अब तक उसे लाइफ में एक सही डारेक्शन मिली नहीं वो अपने लाइफ से ज़रा सैड है तो इसलिए थोड़ा टाइम निकालना चाहती है उसके वादर इस बात के लिए बहुत ही सपोर्टिव थे ली के साथ टाइम स्पेंट करना उन्हें बहुत अच्छा लगता है अगली दिन ली अपने स्कूल के फ्रेंड टॉड से मिलने के लिए आई टॉड उसे देखकर बहुत ही खुश था टॉड आर्ड गालरी में काम करता है तो उसने कितना भी ब्रेक लिया तो कोई भी फरग नहीं पड़ता उसने ली से पूछा कि तुम कितने दिनों के लिए यहाँ आई हुई हो ली गयती है इस सरा टाइम के लिए में यही रहूंगी टॉड ने उसके बॉइफ्रेंड के वारे में पूछा ली ने उसे सब कुछ सिचुएशन बता दिये ली गयती कि अब तुम अपने सारे प्लांस कैंसर कर दो हमें मजे करने है है स्कूल में इनकी ग्रूप में और एक फ्रेंड थी जिसका नाम था मेल ली जाकर उसे मेल दिये अब वो असिस्टन प्रिंसिवल बन गई थी तो उसे इस तरीके से देखना या उसके लिए बहुत ही वियर्ड था वो बिली ने कर पाती कि मेल अब इतनी सुदर गई है क्योंकि हाई स्कूल में बहुत सारी अलग-अलग चीज़े वियर्ड चीज़े क्या करती थी ली ने उसे पुचा कि आज कल चल क्या रहा है मेल गयती है मैं और मेरे हस्बन प्रिंगनट होने का ट्राय कर रहे है सिक्स मंच हो गे पर फिर भी अब तक कुछ भी नियूस ने आई इसी वज़े से आज कल वज़रा स्टेस रहती है ली ने उसे सिगरेट ओफर की वो पहले लेने रही थी पर बाद में उसने ले ली वो भी थोड़े से फिर से मजे करना चाहती थी स्कूल में उसे स्टिक रहना पड़ता है सब कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है पर आज उसे बहुत ही फ्री लगा शाम में सारे फ्रेंड्स मिलकर डिनर के लिए आए ली से उन्होंने बुझा कि अब तुमारा प्लैन क्या है ली के दिक में फिर से लाइफ गार्ड की जॉब करूंगी मेल ने कहा कि वो जॉब तुम हाई स्कूल में करती थी अब तुमें यह नहीं करना चाहिए ली वेसे भी ब्रेक पर है तो उससो कुछ भी जादा फरह नहीं परता यहाँ पर इस डिनर के वग मेल का हस्बन भी था मेल का इस तरीके से उसके फ्रेंड से मिलना है उससे जादा अच्छा नहीं लगता युगी जैसे हमें पता है कि लीग और टॉड ही इतने जादा रिस्पॉंसिबल नहीं है वो किसी भी टाइम पर खुछ भी कर सकते है अगली दिन ली ने लाइफ गार्ड का जॉब ले लिया वो आउपर एक हाई स्कूल के लड़के जो मिली जिसका नाम था लीडल जैसन जैसन यहाँ पूल के पास ही रहता था तो हमेशा वह यही पर आता रहता है ली जब सब बच्चों पर नज़र रग रही थी तो कुछ बच्चे भागते भागते गए उसने कहा कि तुम यहाँ पर भाग नहीं सकते तो सब बच्चों ने एक आगस को गिला करकर उसे बहुत मारा उसे बहुत सारी गालिया भी दी ली इन बच्चों को बैंड कर देती है और इसके बाद खुद रोनने लग गई थी थोड़ी देर में जब जेसन वापस आया तो उसे पुछता है कि क्या हुआ ली ने कहा कि वो एक छोटा सा बच्चा है जो गैंस्टर की तरह भी हुगाता है वो कहा वर रहता है मैंनों से स्विमिंग पूल से बैंड कर दिया है जो भी हुआ था ये सारी चीज़ उसने जेसन को बता दी नेकसिन में में मेल और उसके हस्बन को देखते है मेल आज राद ली और टॉड के साथ फिर से डीनर करने के लिए जाने वाली थी तो हस्बन कहता है कि जादा ट्रिंग मत करना मेल ने कहा कि इस से जादो कुछ फरक नहीं पड़ेगा पर फिर भी हस्बन के लिए मान जाती है आज एक शॉप के बार ली और टॉड को जेसन और उसके फ्रेंड्स मिले जेसन की फ्रेंड मैट ने कहा क्या आप हमें बीर दिलवानी के लिए हल्प कर सकते हो टॉड ने कहा कि इसके बदले में हमें क्या मिलेगा हल्प करने के बदले में टॉड को जॉइन चाहिए था ये बच्चे इसके लिए मान जाते है जब बाय करने के लिए रात में इससे पोचे तो उनके साथ मेल भी थी मेल ने इन बच्चों को देखा और वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि सारे बच्चे मेरे स्कूल में जाती है मैं वाइस प्रेसिडन्ट हो मैं इस तरीके से चीज़े नहीं कर सकती है टॉड गैदा कि ज़ादा वरी मत करो तबी जेसन और उसके फ्रेंड्स ने कहा कि अब हम स्कूल में नहीं आने वाले है वो ड्रॉब लेकर एक न्यू सिटी में जाने वाले थे टॉड ने कहा कि अब ये तुम्हारे स्टुडन्ट नहीं है तुम ज़ादा वरी मत करो पर फिर भी मैल इसे सपोर्ट नहीं कर सकती थी वो गाड़ी में ही रुकी मैल के साथ इन फ्रेंड्स में से एक फ्रेंड्स रुका हुआ था मैल उसे समझाती है कि मेरा भी हाई स्कूल में जादा कॉंसेंट्रेशन नहीं होता था पर बाद में उसने बहुत अच्छे से स्टडी किया और अपनी लाइफ को अब उसने सुधार लिया है इस कन्वर्सेशन से इस बच्चे को अच्छे डारेक्शन मिली और वो स्कूल से ड्रॉप नहीं करने वाला ली टॉर्ड और जेसन के फ्रेंड्स ये सब आगे गए फिर स्मोक करते है ली ने जेसन को समझाया कि तुम्हें इस तरीके से जाना नहीं चाहिए अपने हाई स्कूल एजुकेशन को यहाँ पर कंप्लीट करना चाहिए अगर तुमने नहीं किया तो लाइफ हार्ड हो सकती है जेसन कहता है कि टाउन बहुत ही घटिया है हर कोई उन्हें हेट करता है ली ने कहा कि यह जो एक्स्पिरियंस है यह तुमारे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है तुम्हें हर कोई सपोर्ट कर रहा है तुम स्कूल में जा सकते हो तुम्हें कोई काम नहीं है स्मोक करने के बाद ली और टॉट जब फिर से वापस आया तुम मेल रोने लग गी तो कहती है आज रात मुझे तुम लोगों के साथ मज़े करने थे वो ने अपनी सारी टेंशन बता दिया किस तरीके सो प्रेइनन्ट हो नहीं पा रही है इन्हें मेल के लिए बुरा लगा और घर आकर उसे रिलाइस करते है ड्रिंक्स वगरा करकर इन्होंने हैंग आउट किया और मेल को भी रात बहुत ही अच्छी लगी अगली दिन ली जब अपने काम पर आई तो जेसन का फ्रेंड मैट ही स्विमिंग पूल के पास ही सोय हुआ था ली ने उसे पुझा कि क्या हुआ तो मैट ने कहा कि मेरी मदर ने मुझे घर से पहार निकाल दिया मेल को चुटी थी और घर पर बोर हो रहा था तो ली और टॉट के साथ वो हैंग आउट करती है इन्होंने लॉंग ट्राइव ली और बहुत मजी किया ये जब वापस आये तो जेसन और उसके फ्रेंड्स को स्केट बोर्ट करने के लिए पुलिस ने अरेश्ट किया था ली के थी कि आप ये सब कर गया रहे हो इस तरीके से आप इन्हें अरेश्ट नहीं कर सकते है वो एक रिपोर्टर थी तो इस वोजे से पुलिस भी डर जाते है और वहाँ से चले के इसके बाद ये सब फिर से हेंग आउट करते है इसमें आज मेल का हस्बन भी था ये सब जो भी स्मोक कर रहे थे इम मेल की हस्बन को अच्छा नहीं लगता ली और जेसन बात करते है ली ने जेसन से कहा तुमारा फिउचर का प्लान क्या है जेसन को कुछ भी पता नहीं था तो ली उसे लिक्टर देने लग गई जेसन उसे कहता है तुमने सब कुछ प्लान करकर रखा था पर फिर भी तुम बहुत ही सैड हो ली इस पर कुछ भी बोल नहीं पाती गर पर आने के बाद मेल और उसके हस्वन के बीच में जगड़ा हो जाता है उसे लगता है मेल इस सिचेशन को सिरेसली ले नहीं रही उसे खुद का ख्यार रखना चाहिए अगले दिन जब ली और जेसन ने पूल के पास हैंग आउट करे थे तो ली ने उस लीटल टाइगर को क्या हुआ था इसके बारे में जेसन को बताया जेसन कहता है तुमने जो आर्टिकल लिखा वो लोग पढ़ेंगे और नेक्स टाइम शायद कोई ऐसा नहीं करेगा उसके पास आकर उसे हग कर लेता है थोड़ी देर में जिस छोटे बच्चे ने ली को सताय हुआ था वो उसके पास आकर उसे सौरी कहता है उसने बहुत ही रिक्विस्ट की तो ली ने फिर सौरी स्विंग पूल में आने के लिए अलोग कर दिया वो ली से गयता है कि प्लीज जैसन को पतातो कि मैंने आपसे माफी मांग किया वो मुझे तंग ना करे इसका मतलब है जैसन ने उसे धमका कर यहाँ भेचा हुआ था ली को यह सब बात बहुत ही स्विट लगी रात में बारिश होने लगे तो जैसन भी ली के कार में बैट गया था यह दोनों एक दूसरे के करीब आने वाले थे ली को यह रेलाइज हुआ और वो वहाँ से दूर चली जाती है फिर रात में अपने फ्रेंज के साथ स्विमिंग फूल पर आये ली और जैसन ने एक दूसरे को ही देख रहे थे ली वाशरों आये तो जैसन उसके पास आ जाता है जैसन ने बुचा कि अगर हम दोनों के बीच में कुछ हुआ तो क्या फरक बढ़ता है सब कुछ ठीक हो जाएगा वो फिर उसे किस कर लेता है और यही पर यह दोनों इंटिमेट हो गए आज रात ली घर पर बहुत ही लेट आयी थी तो उसकी मदर उस पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है उसने कहा कि तुम इस घर को होटेल की तरह ठीट नहीं कर सकती तुमें कुछ रिस्पॉंसिबिलिटीज लेनी चाहिए मदर का कुछ काम था जो उसने फादर को दिया हुआ था पर फादर इसके बारे में भूल जाते है क्योंकि उन्हें ली के साथ टाइम स्पेंट करना है मदर इस बात से और भी जादा फ्रस्टेड़ होगे पर ली और फादर खुश थे क्योंकि आज उन्हें एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने के लिए मिला स्विंग पूल पर आने के बाद ली जेसन के बारे में ही सोच रही थी इसी मुवमेंट पर एक छोटा सा बच्चा स्विंग पूल में गिर कया और इसका ध्यान नहीं था बाद में उसे और जल्दी से बचा लेती है घराते वक ली ने फिर से जेसन को देखा ये दोने एक लेक के पास आए जेसन कहता है कि वर्माण बहुत ही प्यूटिफूल है वहाँ पर में फिस्ट वेकरा कैच करता था ये दोनों फिर से एक दूसरे को किस कर लेते हैं इसके बाद इनकी रिलेशनशिप कंटिनू हुई थी एक दिन ली ने जेसन से बूचा कि तुम कब जाने वाले हो जेसन कहता है कि एक दो विक में में निकल जाओंगा उसने कुछ पैसे सेव करकर रहके उसके पास 400 डॉलर्स दे ली ने कहा कि इतने इनफ नहीं है तुम्हें एटलिस 1000 डॉलर्स चाहिए तुम थोड़े दिन यहीं पर रूख जा कुछ अगर और पैसे आजाएंगे उसके बाद चले जाना ली नहीं चाहती थी कि जेसन इतनी जल्दी यहां से चला जाए एक रात पार्टी पर मेल ने ली से का तुम ऐसा कुछ भी पर उसके बाद उसे हाथ लगाने लग गया मैड ने कहा कि मैं गे नहीं हूँ और वहाँ से चला जाता है गुस्से में जेसन के पास आया और कहा कि हमें कल के कल निकल जाना चाहिए जेसन कहता है कि मुझे और भी कुछ पैसे सेव करने जरा एक दो विक्स लग सकते है मैड बेजा रहे इस सब बातों से बहुत ही साड हो गया ली के घर पर उसके पैरन्स मिलकर एक रूम बनवा रहे थे यही दिखाने के लिए जेसन को ली लेकर आई ली के पैरन्स अपने हतों से खुद बना रहे थे इसका मजाग ली ने उड़ाया यह सब बाते ली की मदर सुन लेती है और इस पर वो बहुत ज़्यादा अपसेट होगी उसने कहा कि तुम इस तरह की से वापस कैसे आ सकती हो बच्पन से लेकर आज तक मैंने तुमारा ख्याल रखा है तुम जब अपने जॉब करने के लिए तो मैंने खुद की आइडेंटिटी क्रियेट करने की कोशिश की अब तुम जब वापस आ गई हो तो सब कुछ प्रॉलम क्रियेट कर रही हो तुमारे फादर तुम्हें कुछ भी नहीं बोलेंगे क्योंक तुम कितने भी दिन या पर हो उन्हें कुछ भी फरक नहीं पड़ता पर मदर को बढ़ता है ली एक छोटी बच्ची की तरह बहेव करती है ये मदर को अच्छा नहीं लगता उसने उसे घर से बाहर निकाल दिया ली फे जेसन की घर पर आके और यही पर अब वो रहने लग गई थी एक दिन उसे एवर्ड फंशन से एक मैसेज आता है उसने जो आर्टिकल लिगा था उसने उन्हें एवर्ड दिया है इसका प्राइस थाउजन डॉलर से है इसमें ये भी लिखा था कि आपने जनरलिजम छोड़ दिया ये सुनकर हमें बहुत ही बुरा लगा क्योंकि आप बहुत ही टैलेंटेड हो इसके बाद जेसन ली से मिलने के लिया है और जब एक किस कर रहे थे तो टौड इन्हें देख लेता है मेल आजकल अपने लाइफ के साथ ज़्यादा सीरियस नहीं है तो ये बाद उसके हजबन को सही नहीं लगी उसने मेल से बुशा क्या तुम सचूश में प्रिगनन्ट होना चाहती हो मेल ने कहा कि हाँ होना चाहती हो हस्बन गहता है तो अभी के अभी मेरे साथ इंटिमेट हो मेल ही नहीं चाहती थी तो इस पर इनका जगड़ा हो क्या सब कुछ बाते बताने के लिए टॉड के पास है बाते करते करते टॉड के मुझ से लिकल जाता है कि लिए जेसन के साथ रह रही है इस बात से मेल बहुत ज़ादा गुस्ता होगी इनके एक रूप में वो भी इन्वाल्ड है अगर किसी को इस बारे में पता चला तो उसकी जॉब भी चाह सकती है वो गुस्ते में ली के पास है जेसन भी वही पर था उसने जेसन से कहा तुम्हारे पैरेंट्स के पास चलते है उन्हें ये सब चीज़े पता होनी चाहिए वो ली पर वे बहुत ज़ादा गुस्ता थी उसने कहा कि तुम मेरी लाइफ क्यो डिश्ट्राइ करना चाहती हो मैं स्कूल में तुमारी जेसी थी पर बाद में मैंने मेरी लाइफ को एक अच्छी तरीके से डारिश्ट्राइ दी है तुमने मेरी पूरी लाइफ बरबात कर दी मेल इसे अब चीज़े जेसन के फादर को बताने वाली थी पर जेसन ने कहा कि मैं स्कूल को बता दूँगा कि तुम हमसे ड्रग्स बाय कर रही थी मेल इस बात से और भी ज़्यादा घुस्सा हो गए एक दिन जब ली और जेसन जंगल में जाकर हैंग आउट कर रहे थे तो वहाँ पर उन्होंने मैट की डेड़ बॉड़ी देखी उसने सुसाइड कर ली थी उसे इस ताउसे जेसन की साथ निकलना था पर जेसन नी उसे ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया इससी वाजे से उसने सुसाइड कर ली थी ये दोनों ले देख कर बहुत ही ज्यादा डिस्टरब हो जाते हैं जेसन रोने लग गया जेसन ने कहा उसके बड़े ब्रदर ने भी सुसाइड की थी अब और एक पूलिस ओफिसर जाकर फिर से उसे वही न्यूस देगा उसे बहुत बुरा लग रहा था ली कहती है मैं बता कराती हूँ ली भी बाहर आकर बहुत रोए क्योंकि उसने जेसन को रुखने के लिए कहा जाकर बताती है एक दुसरी का साहरा लेकर बहुत रोती है ली अब जेसन के घर से बाहर निकर गए वह एक राध स्विविंग पूल के पास सुई और दुसरी रात अपनी मदर ने जो घर बनवाय था उसमें जाकर सो जाती है उसके घर से जाने के बाद उसकी कैट मिसिंग यह भी उसे मिल गई जैसन ने जब स्कूल को छोड़ दिया तम मेल उसके फादर से बात करती है उने फिर से समझाने की कोशिश करती है जैसन को इस तरीके से स्कूल से मत निकाली है जैसन की फादर ने खा चाहिए जेसं के फादर के जाने के बाद मेल को मनाने के लिए उसका हस्वन आ गया उसे वह सौरी कहता है जिस तरीके से हस्वन वाइब जगर थे उसके बाद एक दूसरे को माफ कर देते हैं उसी तरीके से इन दोनों ने भी एक दूसरे को माफ कर दिया था मेल ने अपने स्क साइड वेगरा बना कर रखी थी मदर को अच्छा लगा कि ली कुछ ना कुछ तो responsibility ले रही है ली अब घर में रह सकती थी मैट के फ्यूनरल पर ली और मेल फिर से एक दुसरे से मिले ली ने मेल को सौरी कहा और मेल उसे माफ कर देती है यह इसके पाद जेसन के जाने का दिन आ गया था वो ली से मिलने के लिए ली को अपने आर्टिकल के लिए जो thousand dollars का चेक मिला था यह वो जेसन को दे देती है उसने कहा कि तुम बहुत ही amazing हूँ कभी भी अपने आप पर doubt मत करना अच्छे से मेहनत करना और लाइफ में तुम success हो जाओगे इसके बाद ली भी अपनी city में फिर से वापस चली जाती है वो अपने काब में अच्छी थी पस्ते ब्रेक अप की वज़े से जरा ब्रेक लेने के लिए वो यहाँ पर आई हुई थी तो फिर से लोट जाती है जेसन भी अपन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा यह बहुत सारी मुविज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोन में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ त